हेलो दोस्तों तो चलिए आज से हम लोग सुरूं करेंगे कंप्यूटर शामा निग्यान से संबंदित कुछ आपके लेक्चर्स होंगे और उसके बाद कुछ आपके मौक टेस्ट होंगे याद रखिए इतने लेक्चर्स खतम करने के बाद मुझे नहीं लगता है कि आपको दूसरी जगे बटकने की जरूरत पड़ीगी फिर चाहे आपकी कोई भी एक जामोर जिसमें कंप्यूटर जीके का महत्त है उसके सभी क्वेश्चन्स आपसे सॉल्व हो जाएने फिर चाहे वो लेकित में हो तो आपको इतने जितने चैप्टर नीचे दिए जा रहे हैं इतने आपको अच्छे से एड़ेस्ट करके सुनना है जो हम लोग मॉक टेस्ट लगाएंगी उनके बारे में भी आपको पढ़ना है उसके बाद आपको कंपूटर से मुक्ती मिल जाएगी यानि कंप्यूटर से लिवर्स आपका कंप्लीट हो जाएगा तो सबसे पहले हम इस लेक्चर में बात करेंगे कंप्यूटर का परिचे देखेंगे कंप्यूटर सामान जान में फिर दूसरा चेप्टर होगा हमारा कंप्यूटर आर्किटेक्ट्चर फिर आपकी इंपोट और आउपूट से पढ़ेंगे लास्ट में फिर हम लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे तो उसमें आपके जो वन डेक जाम में वन लाइनर आते हैं कुश्चन वह भी सॉल्व हो जाएंगे डेटा निरूपन के बाद हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर सॉप्ट्वियर के बारे में साथवे चेप्टर में हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम देखेंगे आठवे चेप्टर में हम लोग माइक्रोसॉप्ट विंडूज देखेंगे फिर नौवे चेप्टर में माइक्रोसॉप्ट ओपस देखेंगे डेटा भी इसकी धानाएं देखेंगे फिर डेटा संचार औ कुछ सब्संशेद फिर बात करेंगी गंप्यूटर सब्दावली कंप्यूटर से यो सब्दावली है उनका भी अर्थ देखेंगे उसके बाद हम लोग कुछ मौूप टेस्ट लगाएंगे आν लगाएंगे मौक टेस्ट और प्रैक्टिस सेटे कुछ दिये हैं कुछ हम लोग बना लिएंगे मुझे लगता है इसके इस सभी मौक टेस्ट खतम करने के बाद आपके वन डे एकजाम में जिस तरह के लिकित में हो या अब्जेक्टिव में हो आपका जिसे सभी सॉल्व करने में आप सक्षम हो जाएंगे ठीक है तेरह चेप्टर है और बाकी एक सब्द संचेप होगा कंप्यूटर सब्दा बली और फिर आपके मौक टेस्ट होंगे बाकी इतना ही आपको पढ़ना है बहुत काफी है इसके बाहर कोई भी कुश्यंस नहीं जाएगा आपका ठीका टेंसर नहीं लेना है इतना पढ़ लिए काफी हो गया है बहुत जानदा हो गया है क्योंकि बहुत ही डिटेल में पताया गया है इसमें तो चलिए पहला कुश्टर ह होगा हमारा अंगला कंप्यूटर का परिच्छे देखेंगे हम लोग आगे से याद रखना है आपको यह सभी जितने भी चैप्टर आपके खतम होंगे इनसे संबंदी जितनी किलास बनेंगी आपकी लेक्चर वो सभी एक जगे में जाएंगे आपको वह आपकी अपनी कंप्यूटर जी के नाम से किलास कंप्यूटर किलास के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सोची होगी उसी में सभी लेक्चर ले रहेंगे आपके ठीक है